Friends, welcome to my YouTube channel Genius Study 2.0 पर। दोस्तों आज की इस वीडियो हम लुसेंट के टॉप 40 क्वेश्चन लेके आए हैं जो gk gs के टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। अगर दोस्तों आपको इस वीडियो से थोड़ा भी हेल्पफुल लगे तो आप इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। दोस्तों अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो gk के टॉप 40 क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि हैली धूमकेतु का आवर्तकाल कितना होता है। मेरे प्यारे दोस्तों अगर आपको किसी भी प्रश्न का आंसर पहले से आता है तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी 66 वर्ष। हैली धूमकेतु का आवर्तकाल फ्रेंड्स होता है 66 वर्ष का। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 2 कि हेमबर्ग किस नदी के मुहाने पर स्थित है। तो दोस्तों क्वेश्चन काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि राइन नदी के किनारे पर स्थित है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 3 है कि हेरिंग पांडा के नाम से किसे जाना जाता है। चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे। तो फ्रेंड्स हेरिंग पांडा के नाम से किसे जाना जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अटलांटिक महासागर को। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 4 है कि हीराकुंड बांध किस नदी पर स्थित है। ऑप्शन है गंगा, ब्राह्मणी, महानदी या फिर यमुना। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कि हीराकुंड बांध जो फ्रेंड्स है वो महानदी पर स्थित है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 5 है कि हीरा व्यापार का सबसे बड़ा केंद्र कहां पर है। तो मेरे प्यारे दोस्तों ये क्वेश्चन काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा एटवर्प। ध्यान से देख लेना फ्रेंड्स इस प्रश्न का ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 6 है कि हीरा के उत्पादन में किस महाद्वीप का एकाधिकार है। चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे इस प्रश्न का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों हीरा के उत्पादन में जो फ्रेंड्स है अफ्रीका महाद्वीप का एकाधिकार है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अफ्रीका। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 7 की हीराकुंड परियोजना किस राज्य में स्थित है। Option A Jharkhand, B Madhya Pradesh, C Orissa और ऑप्शन डी छत्तीसगढ़। तो फ्रेंड्स राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। हीराकुंड परियोजना फ्रेंड्स जो उड़ीसा राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 8 है कि हिमालय पर्वत निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत आता है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल फ्रेंड्स करेक्ट आंसर हो जाएगा नवीन वलित पर्वत। हिमालय पर्वत जो फ्रेंड्स है नवीन वलित पर्वत के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 9 की हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है। तो चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे कि हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है।
तो फ्रेंड्स राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा बोर्नियो द्वीप। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 10 है कि हिडकल परियोजना किस नदी पर स्थित है। दोस्तों क्वेश्चन आज की वीडियो में काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप सभी लोग बस आंसर बताते रहिए कि हिडकल परियोजना किस नदी पर स्थित है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी घाट प्रभा नदी पर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 11 कि हवाई जहाज प्रायः किसमें उड़ते हैं। तो ये क्वेश्चन दोस्तों काफी सिंपल है लेकिन इंपॉर्टेंट है। तो राइट आंसर की बात करें तो समताप मंडल में जो फ्रेंड्स हवाई जहाज होते हैं ये प्रायः समताप मंडल में उड़ते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 12 है कि स्वेज नहर के उत्तरी सिरे पर कौन सा पत्तन स्थित है। चले सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे कि स्वेज नहर के उत्तरी सिरे पर कौन सा पत्तन स्थित है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा option number D Port Said. अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 13 है कि स्वेज नहर की लंबाई कितनी है। चले सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कि स्वेज नहर की लंबाई जो फ्रेंड्स 168 किलोमीटर है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 14 कि स्वेज नहर का निर्माण कब प्रारंभ हुआ था। तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा कि स्वेज नहर का निर्माण कब प्रारंभ हुआ था। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1854 ईस्वी में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 15 पूछा गया कि स्थानांतरणशील कृषि की शुरुआत सर्वप्रथम कहां से हुई थी। तो फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे इस प्रश्न का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि स्थानांतरणशील कृषि की शुरुआत सर्वप्रथम कहां से हुई थी। तो राइट आंसर हो जाएगा friends option number B Thailand से। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 16 पूछा गया है कि स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर पठार का विस्तार पाया जाता है। ये दोस्तों बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स बी राइट आंसर हो जाएगा 33% भाग पर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 17 के स्टील सिटी राउरकेला किस नदी के किनारे पर स्थित है। Option A Mahanadi, B Swarnarekha, C Vaitarani और ऑप्शन डी ब्रह्मणी। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ब्राह्मणी नदी के किनारे पर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 18 की IBA से क्या तात्पर्य है, या फिर आप ये भी बता सकते हैं कि IBA से IBA का फुल फॉर्म क्या होता है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा option number D Indian wax association. इस प्रश्न का friends option D right answer हो जाएगा, ध्यान से देख लेना, Indian wax association. Next question बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 19 पूछा गया कि अंतरराष्ट्रीय मानकीकरण संगठन ISO का मुख्यालय कहां पर स्थित है। तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स जेनेवा में स्थित है। कहां पे? जेनेवा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 20 के अंतरराष्ट्रीय व्यापार संबंधी नियमों को निर्धारित करने वाली संस्था कौन सी है। तो चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे क्वेश्चन नंबर 20 का। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर विश्व बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 21 की अर्थतंत्र में ज्ञान, तकनीकी कुशलता, शिक्षा आदि को क्या माना जाता है।
तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मानव पूंजी माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 22 है कि अर्थव्यवस्था के विकास के लिए केंद्रीकृत नियोजन सर्वप्रथम कहां अपनाया गया था? ये क्वेश्चन काफी most important friends, right answer क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा पूर्व सोवियत संघ। ध्यान से देख लेना फ्रेंड्स, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पूर्व सोवियत संघ। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 23 की अर्थशास्त्र किसकी रचना है? काफी सिंपल क्वेश्चन है। चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे कि अर्थशास्त्र किसकी रचना है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चाणक्य की। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 24 है कि 8वीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो मेरे प्यारे दोस्तों 24 के राइट आंसर की बात करें ना, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 1992 से 1997। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 25 है कि आर्थिक नियोजन विषय है किसका? चलिए सभी फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर बताएंगे 25 का। तो मेरे प्यारे दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा समवर्ती सूची का विषय है आर्थिक नियोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 26 है कि आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र क्या है? ऑप्शन है सेवा क्षेत्र, बी विज्ञान क्षेत्र, सी शिक्षा क्षेत्र और ऑप्शन डी कृषि क्षेत्र। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कि आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र जो फ्रेंड्स है वो है सेवा क्षेत्र। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 27 के आर्थिक सुधार संबंधी नवीन आर्थिक नीति कार्यक्रम कब शुरू हुआ था? तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा जुलाई 1991 में। ध्यान से देख लेना फ्रेंड्स, ऑप्शन सी जुलाई 1991। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 28 है कि हॉकी विश्व कप की शुरुआत कब हुई थी? तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कि हॉकी विश्व कप की शुरुआत 1971 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 29 है कि how I play golf पुस्तक के लेखक कौन है? दोस्तों ये क्वेश्चन काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पुस्तक से रिलेटेड है। तो राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा Tiger Woods. How I play golf पुस्तक के लेखक हैं टाइगर वुड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 30 कि हड़प्पा के निवासी किस खेल में रुचि रखते थे? तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कि हड़प्पा के निवासी जो फ्रेंड्स थे वो शतरंज खेल में रुचि रखते थे। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 31 कि स्पेन का राष्ट्रीय खेल क्या है? चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे कि स्पेन का राष्ट्रीय खेल क्या है। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बुल फाइटिंग। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है। चलिए कमेंट बॉक्स में सभी लोग बताएंगे कि भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है। चलिए सभी फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर बताएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 32 की यूएनडीपी का पूरा नाम क्या होता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों यूएनडीपी का पूरा नाम होता है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, यानी कि इस प्रश्न का फ्रेंड्स बी राइट आंसर हो जाएगा। ध्यान से देख लीजिएगा। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 34 है कि अंग्रेज शासकों ने सन 1931 में किसकी अध्यक्षता में मतदान अधिकार समिति गठन की थी?
तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर लॉर्ड लोथियन के मतलब अधिकार में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 35 कि अंतर्राज्यीय परिषद की नियुक्ति कौन करता है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा कि अंतर्राज्यीय परिषद की नियुक्ति कौन करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 36 है कि अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना कब हुई थी? चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये छोटी छोटी वीडियो आपके लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कम समय में आपको ज़्यादा क्वेश्चन कराता हूं और बहुत ही कम समय में, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखा करिए और जो भी पूछता हूं क्वेश्चन उसका आंसर भी बताया करिए। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 28 मई 1990। तो राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 37 की अधिकार में एक चिंगारी अटल बिहारी अटल बिहारी भाजपा का नारा सबसे पहले किस सन में गूंजा था? तो ये क्वेश्चन फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि 1989 में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 38 है कि अकाली दल किस प्रदेश का एक क्षेत्रीय दल है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा पंजाब। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 39 की अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा लाला लाजपत राय। इस प्रश्न का फ्रेंड्स बी राइट आंसर हो जाएगा लाला लाजपत राय। फ्रेंड्स इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, चलिए बताएंगे कि अखिल भारतीय सेवा का गठन कौन कर सकता है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी संसद। तो बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों वीडियो कैसी लगी है फटाफट से आप लोग कमेंट करके बताएंगे। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक सभी लोग फ्रेंड्स करेंगे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के पास शेयर करिएगा। ऐसे ही मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ आपके साथ वीडियो लाता रहूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।